Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी की यूजी व पीजी के लिए counseling ईडब्ल्यूएस की लिमिट को रिव्यू करने के रिगार्डिंग रुकी हुई है, जो अभी आठ लाख रुपीज है। हालाँकि यूजी counseling के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट में कोई याचिका दायर नहीं की गई है, ये याचिका पीजी के लिए ही लगी हुई है। मगर जो ईडब्ल्यूएस की लिमिट है वो यूजी व पीजी दोनों की counseling को इफेक्ट करती है। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी नेक्स्ट हियरिंग डेट सिक्स जनवरी ट्वेंटी टू रखी है। इसी बीच काफी सारे रेजिडेंट डॉक्टर ने counseling जल्दी स्टार्ट करने के लिए स्ट्राइक की थी और यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा था कि वेडनेसडे तक हम इसके बारे में कोई ना कोई डिसीजन ले लेंगे। इसी के कंटिन्यूअस में government ऑफ इंडिया ने थ्री मेंबर्स कमेटी का गठन किया है जो इस ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन क्राइटेरिया को रिव्यू करेगी। इस कमेटी के head former finance secretary Ajay Bhushan Pandey हैं। कमेटी को अपनी रिपोर्ट विद इन थ्री वीक्स में देने को कहा है, यानी कि ये कमेटी 20 दिसंबर से पहले ये रिपोर्ट government को सौंप देगी और फिर सुप्रीम कोर्ट की जो हियरिंग डेट है 6 जनवरी 22 उसको प्रीपोन्ड किया जा सकता है और ये पॉसिबिलिटी है कि 20 दिसंबर से पहले सुप्रीम कोर्ट में डिसीजन हो सकता है और उसके बाद counseling स्टार्ट हो सकती है। अभी ये सारा मैटर इस कमेटी पर डिपेंड करता है। अगर ये अपनी रिपोर्ट 20 दिसंबर के बाद सबमिट करती है तो फिर हियरिंग 6 जनवरी 22 को ही होगी। तो अभी हमें वेट करना होगा इसी कमेटी की रिपोर्ट का। तो जो भी इसके बारे में अपडेट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब बात करते हैं हम state counseling की। तो आपको पता है जो सुप्रीम कोर्ट में फिजिक्स के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन पेपर में एरर था उसी के रिगार्डिंग याचिका लगी थी, वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको खारिज कर दिया है और अभी धीरे-धीरे स्टेट की counseling स्टार्ट हो जाएगी। अभी तक सिक्स स्टेट्स के registration प्रोग्रेस में है। जिस जिस स्टेट के registration स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी काफी सारे स्टूडेंट इस कंफ्यूजन में हैं कि स्टेट की counseling पहले होगी तो Cutoff पर क्या इफेक्ट होगा, क्या स्टेट की Cutoff हाई रहेगी। तो बच्चों मैं आपको ये बता दूँ कि first round की Cutoff तो स्टेट की हाई रहेगी क्योंकि स्टेट का first round पहले कंडक्ट होने की संभावना है, मगर स्टेट के second राउंड की Cutoff पर कोई इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि इस सिचुएशन में एमसीसी की counseling के बाद ही स्टेट की second राउंड की counseling कंडक्ट होगी। और मैंने पहले भी वीडियो में ये बताया था कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एमसीसी का second राउंड की counseling ही हो, क्योंकि एमसीसी का first round फ्री एग्जिट होता है, मतलब कि स्टूडेंट एमसीसी के first round के बाद स्टेट के first round को देखते हैं और फिर फ्री एग्जिट का डिसीजन लेते हैं। लेकिन जब स्टेट का first round एमसीसी से पहले हो जाता है तो फ्री एग्जिट राउंड की पॉसिबिलिटी कम रह जाती है। तो अभी हम ये पॉसिबिलिटी मान रहे हैं कि हो सकता है एमसीसी का first round ही ना हो, उसका एक फाइनल राउंड second राउंड ही हो all india quota के लिए। तो ये टाइम के अकॉर्डिंग सिचुएशन चेंज होती रहती है। तो देखते हैं आगे क्या होता है इसके बारे में। ये अभी तक की counseling के बारे में अपडेट थी। अभी स्टेट की counseling जैसे जैसे स्टार्ट हो जाएगी हम उसी दिन आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जैसे जैसे स्टेट की counseling स्टार्ट होगी हम आपके लिए अपडेट लेकर आते रहेंगे। अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com पर इसका लिंक दिया गया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बारे में counseling रिलेटेड पूरी इंफॉर्मेशन है। आप इसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ, टॉप से लोवेस्ट के क्रम में कॉलेज, ये सारी जानकारी इसमें दी गई है, तो आप ये जानकारी सारी ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद।